नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, हम लोग अपने पौधों के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स का इस्तेमाल करते हैं, जिनमें गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट प्रमुख रूप से सामने आती है। लेकिन इसके अलावा बोन मील है, नीम खली है, केले के छिलके हैं, केले के छिलके के टुकड़े हैं, उससे बना लिक्विड fertilizer है, सरसों खली का लिक्विड fertilizer है। लेकिन हर लिक्विड फर्टि हर fertilizer को इस्तेमाल करने का जो तरीका होता है वो भी अलग-अलग ही होता है। ऐसे में गुलाब के पौधे के लिए एक बहुत ही बढ़िया fertilizer जो निकल कर सामने आता है वो है used chai patti. मतलब घर के अंदर जो चाय बनाने में चाय पत्ती इस्तेमाल होती है, उसके बाद जब हम चाय को छान कर अलग करते हैं चाय पत्ती मतलब चाय पत्ती से, तो ये जो यूज्ड chai patti होती है इसको हम अगर अपने पौधे के अंदर इस्तेमाल करते हैं तो पौधे के अंदर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। किसी भी पौधे की ग्रीनरी और उसकी ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन एक ऐसा कंपोनेंट है जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। मतलब अगर आप आपके पौधे को नाइट्रोजन अच्छी मात्रा में मिल रही है तो आपके पौधे की ग्रोथ भी अच्छी होगी, उसके अंदर ग्रीनरी भी खूब अच्छे से निकल के आएगी। और इसके अलावा बाकी की जैसे fertilizer है, बडिंग सॉरी फ्लावरिंग है, बडिंग है, ये सब भी बहुत अच्छी होती है। लेकिन अगर एक अकेला नाइट्रोजन कंपोनेंट कम पड़ जाता है तो पौधे के पत्ते पीले होने लगते हैं, वृद्धि रुक जाती है। एक तरह से ऐसा लगता है जैसे पौधे को किसी तरीके का अभिशाप लग गया हो। ये जो used chai patti होती है ये नाइट्रोजन का बहुत ही बढ़िया सोर्स होती है, लेकिन इसको इस्तेमाल करने के तरीके हमको पता होने चाहिए। ऐसा नहीं कि इधर चाय की चाय को छाना, चाय पिया और दूसरी तरफ लाकर चाय पत्ती पौधों में डाल दी। सबसे पहले आपको करना क्या है, ये जो used chai patti है इसको इसके अंदर से मतलब जब आप चाय को छानेंगे तो अदरक के टुकड़े वगैरह भी इसके अंदर होते हैं। कभी-कभार जब हम लोग अदरक का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा चाय पत्ती तो ये होती है, इसे खूब अच्छे से वाश करना है। मतलब दूध और चीनी जो हम लोग मिक्स किए रहते हैं वो पूरी तरीके से इसके अंदर से अलग हो जाए। दो पानी खूब अच्छे से इसको धुल लीजिए। धुलने के बाद आप इसको सुखाने के लिए धूप में रखिए, कम से कम दो दिन तक खूब अच्छे से सुखा लीजिए। जब इस तरीके से बिल्कुल ये भरभरे फॉर्म में आ जाए, मतलब जैसे कि चाय पत्ती आपकी होती है, तो फिर आप इसको अपने पौधे के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन पौधों के अंदर इस्तेमाल करने से पहले आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि इसकी एक्सेस जो है वो पौधों को पौधों के ऊपर दुष्प्रभाव डाल सकती है। मतलब पौधों के पत्ते अगर नाइट्रोजन की अधिकता हो गई तो उसकी वजह से पीले भी हो सकते हैं। इसके अलावा किसी भी पौधे के अंदर इसको अगर आप डाल रहे हैं तो सबसे पहले इस चीज़ का ध्यान रखना है कि बिल्कुल जो इसकी स्टेम होती है उसके पास मत डालिए, उसके आसपास। जैसे अभी मैंने तो वाटरिंग कर दी है, वरना अगर सूखी मिट्टी हो तो ज़्यादा अच्छा होता है।
इसको डालने के बाद वाटरिंग कीजिए, लेकिन मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि किस तरीके से करना है। जैसे ये इसकी स्टेम यहाँ पर है, तो यहाँ ये साइड वाला जो एरिया है, और एक ही जगह मत डालिए, एक ही जगह डा-, डालकर मत छोड़िए, सिर्फ एक चम्मच एक पौधे के अंदर आपको डालना है, मतलब इतना सा लेके। हो सके तो जो है जब आप इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो अगर थोड़ी क्वांटिटी डालते हैं, थोड़ा बहुत रिजल्ट आपको मिलने लगे तो आप 20 से 25 दिन के अंतराल पर फिर से डाल दीजिए, लेकिन एक साथ बहुत ज़्यादा एक ही पौधे के अंदर इस्तेमाल मत कीजिए। और डालने के बाद खूब अच्छे से मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए। 15 से 20 दिन के अंदर आपको इस चीज़ का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट दिखाई देने लगेगा। अच्छा, अभी तो मेरी मिट्टी ऑलरेडी गीली है, मैं कल अगर ये मिट्टी सूख जाएगी तो मैं कल फिर से जब वाटरिंग करूँगा तो इसके अंदर के जो तत्व हैं वो सीधे पौधे को मिलना शुरू हो जाएंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि मतलब किसी भी पौधे के अंदर आपको ढेर सारा इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ एक चम्मच डालना है और स्टेम के पास नहीं डालना है, वरना अगर फंगस इसके अंदर लगता है तो वो पौधों को भी प्रभावित कर सकता है। तो एक चम्मच एक पौधे के अंदर डालना है। इसका लिक्विड fertilizer भी बनाया जा सकता है, जैसे कि यूज chai patti जिस तरीके से मैंने सुखाने को बताया, पूरी प्रक्रिया वही होती है। बस करना क्या होता है, ये जो यूज chai patti होती है इसे आप किसी कंटेनर के अंदर भरकर जो है उसमें पानी डाल दीजिए। 24 घंटे तक जब वो उसके अंदर भीगी रहेगी तो जो इसके तत्व हैं वो उस पानी के अंदर आ जाएंगे, मतलब एक बढ़िया लिक्विड fertilizer आपका तैयार हो जाएगा। और आप उसके बाद जो है इसे अपने पौधों के अंदर थोड़ा-थोड़ा करके ऐसे डालिए कि ड्रेनेज होल से पानी बाहर ना निकलने पाए। खैर, ये जो ये वाला फॉर्म होता है ये सबसे सेफ होता है और सबसे इजी होता है। इसे आप जो है हर 20 से 25 दिन के अंतराल पर एक चम्मच अपने पौधे में डालिए और फिर रिजल्ट शेयर करिएगा कि रिजल्ट आपको क्या मिला। मुझे लगा कि ये वीडियो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए, इस वजह से मैंने ये अपना जो मतलब ये प्रोसेस है ये फिर से एक बार दोहराया, वरना तो लगभग 15-20 दिन पहले मैंने इसको डाला था अपने पौधे के अंदर और देखिए ग्रीनरी कैसे निकल के आ रही है। चलिए अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.